पिछले कई दिनों से सोशल मीडिया पर कोलकाता की सड़कों पर ट्राम बंद होने की खबरें छाई हुई हैं। जिन लोगों ने पिछले कई बरसों में ट्राम की सवारी नहीं भी की है, वो भी ट्राम को बचाने की मांग करने लगे हैं। कुछ लोगों ने तो ये खबर भी फैला दी है कि ट्राम कोलकाता में बंद हो गई है, लेकिन ट्राम बंद नहीं हुई है। आज भी श्याम बाजार, धर्मतल्ला और गरियाहाट एस्प्लेनेड रूट पर ट्राम दौड़ती हुई दिखाई दी। और सबसे बड़ी बात यह है कि सरकार ने भी अभी तक ट्राम को पूरी तरह से बंद करने का सरकारी तौर पर ऐलान नहीं किया है। सरकार की तरफ से कहा गया है कि हेरिटेज के तौर पर शहर में ट्राम चलती रहेगी, बाकी कोर्ट के फैसले के बाद आखिरी फैसला लिया जाएगा। इस बारे में राज्य के ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर स्नेहाशीष चक्रवर्ती ने कहा है कि सरकार पूरी तरह ट्राम को बंद करना नहीं चाहती है। हेरिटेज की शक्ल में ट्राम बरकरार रहेगी। हम इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि अदालत क्या फैसला करती है। ट्राम लवर संगठन भी शहर में ट्राम चालू रखने की मांग को लेकर अड़े हुए हैं, लेकिन फिलहाल पूरा मामला अदालत के हाथों में है। अदालत ने ट्राम के बारे में राज्य से उसकी राय मांगी थी। इस पर kolkatapolice, kolkatacorporation और स्टेट ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन ने अदालत को बताया कि ट्राम चलाने में काफी दिक्कत और परेशानी हो रही है। transportdepartment का कहना है कि वो ट्राम के इतिहास से अच्छी तरह वाकिफ हैं, लेकिन kolkatapolice ने ट्राम चलाने पर आपत्ति जताई है। पुलिस का कहना है कि ट्राम के चलते एक्सीडेंट होते हैं और ट्रैफिक जाम होता है। ट्रैफिक जाम फ्री शहर के तौर पर कोलकाता देश में नंबर वन है। यहां आपको घंटों ट्रैफिक जाम में फंसना नहीं पड़ता है, लेकिन धीमी रफ्तार से चलने वाली ट्राम के पैसेंजर्स को बीच सड़क पर उतरना पड़ता है, जिसके चलते एक्सीडेंट होने का खतरा रहता है। इसके अलावा ट्राम लाइन पर बाइक का टायर फिसलने से भी कई दुर्घटनाएं होती हैं। ऐसा खास तौर पर बरसात के मौसम में होता है। इसलिए पुलिस और प्रशासन का एक हिस्सा ट्राम लाइन को हटाने की बात कर रहा है। यहाँ घनी आबादी भी एक बड़ा मुद्दा है। पिछले कुछ वर्षों में शहर की आबादी और उसके साथ-साथ गाड़ियों की तादाद में कई गुना इजाफा हुआ है, लेकिन शहर की सड़कें चौड़ी नहीं हुई है। कोलकाता में सिर्फ छह फीसदी जमीन रोड ट्रांसपोर्ट के लिए आवंटित है। प्रशासन के कुछ अधिकारियों का कहना है कि भले ही ट्राम इको फ्रेंडली सवारी है, लेकिन उसके बदले में दूसरे high speed eco friendly vehicles Kolkata में आ चुके हैं। मेट्रो रेल भी इको फ्रेंडली है। इसके अलावा बंगाल में एक लाख से ज्यादा सरकारी और प्राइवेट इको फ्रेंडली गाड़ियां चल रही हैं, जो देश के दूसरे शहरों में नहीं है। इलेक्ट्रिक गाड़ियों में लोगों की रुचि बढ़ाने के लिए टैक्स में छूट भी दी जा रही है।
एक अधिकारी के मुताबिक शहर में ट्राम के प्रति लोगों में एक खास किस्म का जुनून है, लेकिन सरकार को मुख्तलिफ पहलुओं पर विचार कर फैसला लेना होता है। ट्राम लाइन के चलते होने वाले एक्सीडेंट और ट्रैफिक जाम के कारण होने वाली असुविधा को देखते हुए ट्राम को हटाना ही पड़ेगा। हेरिटेज फॉर्म में ट्राम सिर्फ एस्प्लेनेड से मैदान तक चलेगी। हालांकि ट्राम के चलाने और बंद करने के मुद्दे को लेकर सोशल मीडिया में तूफान मचा हुआ है। कोई सरकार के फैसले की आलोचना कर रहा है तो कुछ लोग ट्राम की इस हालत के लिए पिछली वामपंथी सरकार को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। इल्जाम है कि cpim ने transportdepartment में जरूरत से ज्यादा लोगों को भर्ती कर इसे एक तरह से सीटू यूनियन के ऑफिस बनाकर ट्राम कंपनी को बदहाल कर दिया था। इससे पहले कांग्रेस सरकार के दौरान ट्राम के किराए में सिर्फ एक पैसे के इजाफे के खिलाफ हुए आंदोलन के दौरान लोग ट्राम को जलता हुआ देख चुके हैं। फिर से ट्राम को लेकर आंदोलन शुरू हुआ है। इस बार ट्राम को बचाने को लेकर आंदोलन चल रहा है। ट्राम को बचाने की मांग को लेकर ट्राम प्रेमी संगठन पूरी ताकत से रास्ते पर उतरने की तैयारी कर रहे हैं। सोशल मीडिया पर कैंपेन चल रहा है, जिसे आम लोगों का भी भारी समर्थन मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। ऐसे में सरकार के लिए ट्राम को बंद करना आसान नहीं होगा। अब सब कुछ अदालत के फैसले पर निर्भर करता है। जब तक अदालत का फैसला आ नहीं जाता है, तब तक कोलकाता में ट्राम का सफर बंद नहीं होगा। आज भी शहर में ट्राम चली है और उम्मीद है कि कल भी ट्राम चलती हुई दिखाई देगी।